दीदी ओम शांति। भक्ति की रस्म रिवाज और ज्ञान की रस्म रिवाज में अंतर क्या है? देखो बाबा ने कहा कि भक्ति में तुमने बहुत बहुत मंदिर, वेद, उपनिषद आदि बनाए, यज्ञ जप तप किया, कितना पैसा खर्च किया। तभी तो बाप तुम्हें समझाते हैं कि बाप के साथ चलने की तैयारी करनी है। यह नहीं कि वहाँ तुम्हारा कोई बर्थडे या बरसी आदि मनाएँगे। ऐसा नहीं कि शिव बाबा तुम्हें ज्ञान देकर चला जाएगा तो फिर तुम सतयुग में उनकी जयंती मनाएँगे। बिल्कुल नहीं। आधा कल्प जो भी शरीर छोड़ेंगे तो उनकी बरसी, क्रियाक्रम ये सब नहीं करेंगे। गौ दान करना, पितरों को खिलाना आदि ये सब सतयुग में नहीं होगा।
क्योंकि दीदी वो लोग दान इसलिए करते हैं ताकि उन्हें दूसरे जन्म में मिले।
हाँ, भक्ति का दान अलग है, वो लोग तो बरसी करते हैं, ये सब रस्म रिवाज करते हैं, लेकिन सतयुग में इस समय की प्रारब्ध हम वहाँ खाते हैं। अच्छा, ओम शांति। ओम शांति।
ओम शांति।